हेलो दोस्तों, क्या आपको पता है बिजनेस के जो एसेट्स होते हैं वो कितने तरह के होते हैं? अगर नहीं तो आप हमारे इस वीडियो में बने रहिए एंड तक। दोस्तों, मेरा नाम है सूरज कुमार गुप्ता और आप देख रहे हैं YouTube channel of Knowledge Campus. Let's start. Business के जो भी एसेट्स होते हैं इसे मेनली हम लोग दो कैटेगरीज में क्लासिफाई करते हैं। एक को बोला जाता है फिक्स्ड एसेट, दूसरे को बोलते हैं Current Assets. हालांकि कंपनीज के केस में as per the schedule 3 of the Companies Act 2013 fixed asset के जगह हम लोग यूज करते हैं नॉन Current Assets. लेकिन बेसिक सिंप्लिसिटी के हिसाब से अगर समझे तो एसेट्स को दो पार्ट में क्लासिफाई किया गया है, fixed asset and current assets. Fixed asset का मतलब बिजनेस के वो एसेट्स जिसकी बेनिफिट हमें more than one accounting year तक मिलती है, यानी कैपिटल का वो पोर्शन जो हम लोग इन्वेस्ट कर देते हैं अपने लॉन्ग टर्म एसेट्स में, लाइक प्लांट, मशीनरी, फर्नीचर, ये सारी चीजें, और इनकी जो बेनिफिट है ये हमें आने वाले कई अकाउंटिंग ईयर्स तक मिलती है और इनके वैल्यूज में लगातार जो गिरावट आती है, यानी जिसे हम लोग बोलते हैं डेप्रेसिएशन। तो फिक्स्ड एसेट का मतलब कैपिटल का वो पोर्शन जो हमने लॉन्ग टर्म एसेट्स में इन्वेस्ट करी है, like land, building, plant, machinery, ये सारी चीजें, और इन सभी को हम लोग यूज करते हैं अपने बिजनेस में रेवेन्यू जनरेट करने के लिए, इनकम अर्न करने के लिए। और ये जो भी फिक्स्ड एसेट नेचर की चीजें होती है इनका बेनिफिट हमें more than one accounting year तक मिलता रहता है। सेकेंड जो कैटेगरी होती है एसेट की, इसे बोलते हैं Current Assets. Current Assets का मतलब होता है बिजनेस के वो एसेट्स जो डे टू डे एक्टिविटीज की वजह से जनरेट हो रही है, लाइक बिजनेस की stock, debtors, cash in hand, cash at bank, ये सारी चीजें, और इनकी जो वैल्यू है इसमें लगातार चेंजेस होती रहती है, ये रेगुलर बेसिस पे, फ्रीक्वेंट बेसिस पे फ्लक्चुएट करता रहता है। तो इसे क्या बोलते हैं हम लोग, Current Assets. और ये जो Current Assets होते हैं ये within one accounting year cash में कन्वर्ट हो जाती है, यानी ये लॉन्ग टर्म बेनिफिट नहीं देती, इनका जो रिकवरी है ये with in the accounting year हो जाता है। तो आई होप आपको समझ आ गया होगा फिक्स्ड एसेट और Current Asset का क्या मतलब होता है। अगर आपको समझ आ गया तो कमेंट बॉक्स में आप कुछ फिक्स्ड एसेट और Current Asset का नाम लिखकर बताइए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो हमारे इस वीडियो को लाइक कीजिए। इसी तरह के रेगुलर इंफॉर्मेटिव कंटेंट के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए। Thank you so much, bye bye, take care.